हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। और जैसे कि आप लोगों को सबको पता है कि इस टाइम जो त्योहारों के मतलब बिल्कुल लाइन लगी हुई है हमारे तो जो सावन शुरू हुआ है तब से हमारे त्यौहार भी एकदम back to back back to back हमारे त्यौहार चल रहे हैं। और राजस्थान में एक स्पेशल सी मतलब सावन में एक स्पेशल मिठाई होती है जो कि ऑलमोस्ट सभी को पता है और सभी लोग घरों में अपना खाते हैं, बनाते हैं या मार्केट से जो लेके आते हैं, वो है घेवर। तो हम छोटे थे तो हम खूब खाते थे और आ, मतलब बहुत ज़्यादा ही पसंद किया जाता है। इस टाइम में स्पेशली बहुत आता है ये मतलब बनता है घर में भी और बाहर भी। तो मैंने सोचा नहीं था कि कभी इस तरह से घर में बनाया जा सकता है, लेकिन मैं फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ। तो देखिए इसको हम लोगों ने घी ले लिया है। घी आप चार टीस्पून समझ सकते हैं, तो इतना घी लिया है फुल भर के, और उसको मेल्ट वाला घी लिया है। उसमें हमने बर्फ़ डाल दी है और बर्फ़ को एकदम वैसे उसको हिलाएँगे, जैसा कि आप देख सकते हैं इस तरह से मिला लेंगे अपन, तो वो एक मतलब बटर बन जाएगा, मतलब एक प्रॉपर से मक्खन बन जाएगा। फिर उसके बाद में हम लोग इसको अच्छे से मतलब बिल्कुल चिल्ड होना चाहिए। इसमें हम जो भी दूध है, पानी है, ये मतलब सारी चीज़ें हम लोग इसमें बहुत बहुत एक्सेस ठंडा चाहिए। तो इस तरह से बर्फ़ से हम लोग ये बटर फॉर्म में कन्वर्ट हो गया है, जो कि एक मेल्टेड घी था, अब ये बटर है। और इसको हम जो एक्स्ट्रा पानी है और बर्फ़ को अलग कर देंगे और फिर इसको हम बहुत अच्छे से इसको मतलब एकदम एक होती है क्रीमी फॉर्म में हो जाना चाहिए, एकदम वाइट इसका कलर चेंज हो जाएगा और बिल्कुल लाइट वेट हो जाएगा, क्रीम बन जाएगी बिल्कुल। उस लेवल तक हमें इसको अच्छे से आ, मतलब मिक्स करना है। आप चाहे तो मिक्सी का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम इस तरह से हाथ से ही बना रही हूँ। और मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि मैं फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ, ये मेरा पहला एक्सपीरियंस है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो इस तरह से देखिए ऐसे हाथ से हम लोग बहुत अच्छे से मिला लेंगे और इसका टेक्सचर देखिए बिल्कुल चेंज हो गया और लाइट वेट हो गई है, क्रीमी टाइप, बिल्कुल क्रीमी। हाँ, थोड़ी मेहनत है, लेकिन जो रिज़ल्ट आता है ना तो बहुत मज़ा आता है और बहुत अच्छा लगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। राजस्थान के लोग तो ऑलमोस्ट सब जानते हैं, बट अगर आप बाहर से देख रहे हैं वीडियो तो आप इस मिठाई को ट्राई ज़रूर कीजिएगा, एक बार बनाइएगा, बहुत ही अच्छी लगती है। और फिर हमने इसमें मैंने दो बाउल जो है मैदा ले लिया है और दो टीस्पून मैंने लिया है इसमें बेसन। इस इनको हम बहुत अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे।
अच्छे से मिक्स करेंगे, पूरी तरह बिल्कुल चिकना चिकना हो जाएगा। ये पूरा का पूरा जो हमारे, हमने लिया है, ये सारा सामान एकदम बढ़िया से हो जाएगा। उसको मिलाने के बाद हमने बहुत ठंडा चिल्ड दूध लिया है। आप घर का फ्रिज में रखा हुआ दूध यूज़ कर सकते हैं। मैंने अमूल का ये जो पैकिंग वाला आता है ना, वो मैंने दूध यूज़ किया यूज़ किया है क्योंकि हमारे पास यहाँ पे दूध नहीं आता है तो मैंने वही वाला दूध यूज़ किया है। ये देखिए, अब उसको बहुत अच्छे से मिला लेंगे। ये जो हमारे लम्स होते हैं ना, वो नहीं रहना चाहिए इसमें। अच्छे से मिक्स करना है ताकि ये फ्लफ़ी फ्लफ़ी हो जाएगा ना, जो बैटर एकदम फ्लफ़ी हो जाएगा। ये देख सकते हैं आप कितना फ्लफ़ी सा दिख रहा है आपको, बहुत बढ़िया से। उसके बाद हम बिल्कुल एक होता है ना चिल्ड वाटर, बिल्कुल चिल्ड वाटर का यूज़ करेंगे, जिससे एकदम पूरा प्रॉपर तरीके से हम जितना हमको पतला घोल चाहिए उतना हम इस पानी को डालते रहेंगे और वो देखते रहेंगे कि हाँ देखिए आप देख सकते हैं इस लेवल का हमें बैटर रेडी करना है। थोड़ा सा मैंने फूड कलर यूज़ किया, आप ये कंपलसरी नहीं है, आप चाहे तो अवॉइड कर सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। और मेरे पास रखा था तो मैंने यूज़ किया, बाकी आपको स्पेशली लाने की ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है, आप बिना उस फूड कलर के भी घेवर अच्छे से बन के रेडी हो जाएंगे। बस आप बैटर बनाने पे ध्यान दीजिएगा, उसमें ना तो लम्स रहे और एकदम बढ़िया से उसको मतलब एकदम अच्छे से उसको फ्लफ़ी होने तक आपको अच्छे से यू वो करना है। एक होता है ना रब करके बढ़िया से करना है। फिर ये देखिए आप देख सकते हैं कि इस इतना ही पतला, इतनी थिकनेस हमें चाहिए बैटर की, जो कि आपको मैंने दिखाई है। ये हमने घी, आप चाहे तो ऑयल या जो भी रिफाइंड में आप यूज़ कर सकते हैं, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है कि <laughs> कोई पर्टिकुलर वही चाहिए कि भाई देसी घी, आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। और बढ़िया से गर्म करना है उसको, एक मतलब हाई फ्लेम पे हमें रखना है, गैस का हाई फ्लेम रखना है। जितना फ्लेम आप मतलब मीडियम बिल्कुल नहीं करना है, ना ही लो करना है, इसको हाई फ्लेम पे ही रखना है एंड तक। इसको गर्म होने के बाद हमने एक बॉटल में भर, वो बैटर को बॉटल में भर के उसमें आप चाहे तो कोई सॉस की बॉटल आती है या आप डायरेक्ट उसको एक चम्मच से यूज़ कर सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इजी रहेगा अगर आप बॉटल से यूज़ करेंगे। बैटर को बॉटल में भर के आप उस गर्म ऑयल में इसे थोड़ा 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 करके आप डालते रहिए। लेकिन ये जो झाग बन रहे हैं ना, आप देख सकते हैं झाग, ये झाग ख़त्म होगा उसके बाद आप सेकंड वाला या थर्ड वाला जो भी डालेंगे तो ये झाग के बाद ही आप वापस डालें। फिर उसके बाद में झाग ख़त्म होगा फिर आप वापस डालें, फिर झाग ख़त्म होगा फिर वापस डालें। तो इस तरह से आपको जितना थिक घेवर का थिकनेस चाहिए ना उतना आप डाल सकते हैं। मेरा देखो एकदम प्रॉपर जो होता है ना, जि, जिस तरह से शॉप्स शॉप शॉप पे और इस तरह के मिलते हैं तो इस इतनी ही थिकनेस होती है उनकी। ना ज़्यादा ना पतले होते हैं, ना ज़्यादा एकदम मोटे होते हैं। तो ये जो मैंने बनाया ना परफेक्ट साइज़ है, बिल्कुल परफेक्ट जो मार्केट में मिलता है, अवेलेबल होता है, वो वही साइज़ का है, वही थिकनेस है इसकी, वही एकदम शेप है इसका, सेम वही है। तो मैं बहुत खुश थी कि एकदम एक्यूरेट वो का वो बना है जो कि मैंने खाया था और जो मैंने देखा है मार्केट में, वैसे ही चीज़ बनी है। तो मेरे को बहुत अच्छा लग रहा था। तो हमारा ये इस तरह से हम बना सकते हैं। मैं आपको और दिखा देती हूँ। उस ये दूसरा हमारा घेवर है जिसमें बहुत अच्छी खासे हाई फ्लेम पे हमारा गैस चालू है और उसमें हम बार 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 झाग ख़त्म होता है फिर हम वापस डालते हैं, झाग ख़त्म होता है फिर हम वापस डालते हैं। झाग आते हुए में आप मत डालना क्योंकि इसको प्रॉपर एक टेम्परेचर मेंटेन रखना होता है। आप अगर ऊपर नीचे डाल देंगे तो ये नहीं बन पाएगा, कच्चा रह जाएगा या मतलब अच्छा वो एक जाली और इस तरह की चीज़ें नहीं हो पाएगी। तो आप ये झाग ख़त्म ख़त्म होने का वेट कीजिएगा और उसके बाद ही आप दूसरा डालिएगा तो आपका घेवर में मतलब कोई कमी नहीं रहेगी। और आप बनाइएगा ज़रूर और प्लीज़ मैसेज ज़रूर मतलब बनाने के बाद आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा वो ज़रूर मेरे साथ शेयर कीजिएगा, क्योंकि मैंने भी डरते से बनाया था, मुझे लग रहा था ख़राब ना हो जाए क्योंकि नहीं आइडिया था इसका किस तरह का क्या होता है, बहुत थोड़ा सा है क्रिटिकल, लेकिन बनने के बाद में कोई दिक्कत नहीं आई, मुझे बहुत अच्छा लगा बना के भी और बहुत मज़ा आया। और इतना डिलीशियस मतलब टेस्ट आप देखेंगे ना तो मार्केट भी, मार्केट वाले जो मैंने खाया था उससे बहुत अच्छा था, क्योंकि वो बहुत एक्सेस में मीठा डालते हैं और हमने घर में जो मीठा डाला था वो अपने हिसाब से डाला था जितना हमें चाहिए था, तो और भी ज़्यादा टेस्ट इन्हेंस होके मतलब एक एक बहुत शानदार सा जायका बना उसका और बहुत ही अच्छा लगा मेरे को, बहुत टेस्टी लगा। तो आप घर में बना के अपना खा सकते हैं, बहुत ही अच्छी आ, मतलब स्वीट है। और आप बाहर से देख रहे हैं तो स्पेशली ज़रूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि राजस्थान में तो ऑलमोस्ट लोग बनाते हैं या खाते हैं जो भी है, लेकिन आप लोग अगर बना के खाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए मैंने आपको ती, दो तीन बना बना के दिखाए हैं, तो पूरे मेरे परफेक्ट बने हैं, मतलब कोई भी किसी तरह का कोई गड़बड़ नहीं हुआ कि भाई एक टूट गया या कुछ ऐसा, बिल्कुल भी नहीं हुआ। ये बहुत ही मतलब क्रंच इतन, इतना क्रंची होता है बहुत। उसके बाद हमने फिर इसमें चाशनी बनाई, और चाशनी आप जैसे जलेबी या गुलाब जामुन की बनाते हैं ना, एक तार नहीं प्रॉपर हो सकता, वो हार्ड हो जाता है, लेकिन वो चिप चिप होना चाहिए और थोड़ा सा आधा तार समझ लो उतना चिप चिप होना चाहिए चाशनी का, मतलब ज़्यादा थिक भी नहीं करनी है हमको और ज़्यादा एकदम पतली बिल्कुल पानी पानी भी नहीं करना है, बिल्कुल एकदम चिप चिप वाली, जो कि आपको पता है कि किस तरह की गुलाब जामुन की और हमारी जलेबी और इस तरह के होते हैं, तो उस तरह का हमें चाशनी बनाना है। सॉरी मैं चाशनी वाला आपको ऐड करना भूल गई। तो अब फिर उसके ऊपर हमने चाशनी में इसको चाशनी डाल दी है, एक स्टैंड पे हमने रखा है इसको ताकि चाशनी नीचे जितना एक्स्ट्रा होगी वो निकल जाएगी और इसको जितना चाहिएगा उतना हो जाएगा इसमें। तो ये पूरा प्रॉपर तरीके से हमने चाशनी इस पर डाल दी है। इसके नीचे एक और घेवर है जिसके ऊपर वो चली जाएगी और जो बिल्कुल एक्स्ट्रा होगा वही बाहर प्लेट में बाहर आ जाएगा। तो हमने इसको चाशनी को पूरा इसके ऊपर डाल दिया है। ये देखिए, ये बहुत अच्छे से मतलब जिस, जितना इसको चाहिएगा उतना ले लेगा चाशनी और बाकी एक्स्ट्रा निकाल देता है। अब उसके बाद में हमने एक प्लेट में रख दिया है और आप चाहे तो इस स्टेज पे भी खा सकते हैं, बहुत खाते हैं, बहुत लोग खाते हैं, लेकिन मेरे को ये स्पेशली मलाई वाला बहुत पसंद है, मलाई मतलब रबड़ी, सॉरी, रबड़ी वाला बहुत पसंद है। तो मैंने घर में ही रबड़ी बनाई। रबड़ी बनाना बहुत आसान है, इतना कोई टफ नहीं है, सबको पता होगा कि दूध को मतलब <laughs> लो फ्लेम पे हमको मतलब मिक्स करते जाना है, करते जाना है। लास्ट में जो एक नॉर्मल सा एक थिकनेस हमें मिलती है वो एक रबड़ी का फॉर्म है, उसमें आप थोड़ा सा चीनी वगैरह डाल सकते हैं। मैंने चीनी नहीं डाली क्योंकि इसमें ऑलरेडी चाशनी हमने डाल दी है, तो मीठा नॉर्मली अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आप रबड़ी में भी यूज़ कर सकते हैं, शुगर डाल सकते हैं। तो मैंने इस रबड़ी को ऊपर पूरा का पूरा स्प्लिट कर दिया है इसके ऊपर, और इसके ऊपर हम ड्राई फ्रूट हमारी पसंद के अकॉर्डिंग ड्राई फ्रूट का यूज़ कर सकते हैं। ऐसा कंपलसरी नहीं है, आप एज it is भी खा सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। और आप ड्राई फ्रूट अगर शौक़ रखते हैं तो आप अपने अपने पसंद के अनुसार आप ड्राई फ्रूट यूज़ करते हैं। ऐसा नहीं है कि इसमें यही डलेगा या वही डलेगा, नहीं, आप अपने अकॉर्डिंग जितने ड्राई फ्रूट जो जितने टाइप के ड्राई फ्रूट खाना चाहते हैं उस पर आप अच्छा भी लगेगा और टेस्टी भी, टेस्ट भी उभरेगा। तो आप इस अपने हिसाब से यूज़ कीजिएगा, इसमें कोई वो नहीं है और बहुत ही ईजी है। और इसमें कोई भी इस तरह का सामान नहीं है कि जो आपके घर में ना अवेलेबल हो, सब सबके घरों में सब होता है। तो ये मैंने दूसरा रेडी, पहला हमारा रेडी हो चुका है, ये हमने दूसरा रेडी कर रही हूँ। मैंने कोशिश किया है कि सारी चीज़ बहुत अच्छी बारीकी से मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है और आपको समझने में बहुत आसानी हो जाएगी। और आसान है ये। हम छोटे थे तो सोचते थे पता नहीं घेवर तो घर में कभी बन ही नहीं सकता, मतलब बना ही नहीं सकते क्योंकि वो बन मतलब एक्सपर्ट लोग ही बना सकते हैं। लेकिन जब मैंने बनाया तो इतना ईजी था कि मतलब सारी स्वीट से ज़्यादा मुझे ये इजी लगा बनाना, बहुत इजी लगा, बहुत ज़्यादा। तो आप भी इजी, बहुत ही इजी है, तो आप लोग सब ट्राई कर सकते हैं। और कुछ लोग तो बहुत अच्छा भी बनाते होंगे, ऐसा कोई नहीं है कि मतलब मैंने कोई बहुत वो बनाया है, बहुत है आजकल सोशल मीडिया पे सभी लोग ऑलमोस्ट सब ट्राई करते हैं कुकिंग का। तो जो लोग भी मेरा वीडियो देख रहे हैं तो जिनको नहीं आता है या जो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं या जिनको नहीं पता था तो वो तो स्पेशली ट्राई ज़रूर कीजिएगा, मेरा उनसे ये कहना है। ये देखिए, मैंने चार से पाँच घेवर मेरे बन गए थे उस बैटर में जो मैंने रेडी किया था। और ये काफ़ी हैवी होता है मतलब बहुत हैवी होता है तो ये तो बहुत ज़्यादा है मतलब इतना सारा बन गया फिर तो आपका मतलब बहुत अच्छा खासा आपके पास हो जाएगा स्टॉक। तो पाँच थे मेरे पास, मैंने चार यहाँ रखे, एक और है तो पाँच बने थे मेरे उसमें और बहुत बढ़िया से बन गया मतलब मेरा रक्षाबंधन बन गया और खूब अच्छा खासा मतलब अगर आप बहुत ज़्यादा एक्सेस में मीठा खाते हैं तब तो ठीक है, लेकिन अगर आप थोड़ा थोड़ा खाते हैं तो आपके पास खूब दिन तक चलने का वो रहता है इसका स्टॉक। ये देखिए थोड़ा सा मैंने प्लेटिंग किया है मतलब <laughs> ये वीडियो बनाने के लिए। बाकी आप लोगों को मेरा ये घेवर का तरीका कैसा लगा? Bye, take care.